Hello students, आज की वीडियो में हम discuss करेंगे uses of spherical mirror तो हम दोनों mirrors के concave mirror और convex mirror के uses one by one discuss करेंगे तो पहले हम बात करते हैं uses of concave mirror तो as you all know, जैसे कि हम अगर parallel beam of light को incident करवाएंगे concave mirror पर तो वो सभी beams को एक point पर क्या करदेगा, meet करेगा, focus करेगा उस point पर क्या हम बोलते हैं, focus जैसे कि माल लो, यह फिनोमेना इसका use होता है dis antenna में और doctor head mirror में like यह मेरे पास एक concave mirror है और यह क्या होगी हमारी principle, axis this is pole, this one is focus and this is center of curvature तो अगर अगर parallel beam of light incident हो रही है, कोन के mirror कर यह माना कि मैंने parallel beam of light है जैसा कि आप सभी को पता है, अगर race बहुत दूर से आ रही है माल लो, infinity से आ रही है, तो क्या होगी, parallel race होगी और parallel race of light कहां मीट होती है reflection के बाद, at focus यह नहीं है एक ही, कितनी भी आ रही हो, माल लो यह भी parallel beam of light है, जो infinity से आ रही है तो यह भी reflection के बाद कहां मीट होगी, at focus यह माल लो, यह है parallel beam of light, यह भी reflection के बाद कहां मीट होगी, at focus तो यही फिनोमिना, यही चीज इसकी जो यूस्ट है, वो किसमें यूस होती है, डिस एंटिना में अगर फर्स तिंग, यहाँ पर infinity मन्स यह नहीं है, कि उस चीज को हम देखी नहीं, infinity से आ रही है मतलब infinity वाली चीज object पर depend करती है, मिस एक पेड़ है, माल लो, अगर मैं हूँ, मेरे लिए हो सकता है, पेड़ बहुत दूर है, वो infinite distance पर नहीं है बट वही पेड़ एक चीटी के लिए हम बात करें, तो हो सकता है, infinite distance पर हो जैसे कि अगर पेड़ बहुत दूर है, काफी दूर है, तो उसको हम क्या माल लेंगे physics में, at infinite distance यह नहीं कि infinite means हम infinite ही माल लें, बहुत distance पर है, काफी दूर है, तो हमने क्या माल लिया, वो infinite distance पर है जैसे अगर हम dish antenna की अगर बात करूं में, तो हम क्या देखते हैं, dish antenna में, आपने देखा भी हो गया, यह हमारा एक dish है, इस तरह की shape का, हमारे पास क्या होता है, dish, और यहाँ पर कहीं पर इसमें क्या होता है, focus होता है, आपने देखा होगा, इस antenna कहे दो, antenna या focus, आपको अब इतनी दूर से हमारी रेस आ रही है, ऐसा तो नहीं यह पास से आ रही है, तो parallel race of light यहाँ पर आएंगे, यह parallel race of light आई, और यहाँ से reflect होने के बाद यह क्या होंगी, इस तरह से, focus, यह point क्या है, focus पर meet होंगी, इसी तरह से, यहाँ पर, वो सभी क्या होंगी, focus पर meet मालो कितनी भी पहलल rays of light आएंगी वो सभी कहां सोरी थोड़ी सी पहलल यहां पर focus पर मेठ होंगे तो यही चीज़ अब यह जो rays आ रही है यह हमारी कौन सी है light rays नहीं है यह electromagnetic wave है जिसको हम क्या कहते है electromagnetic waves तो मेंस हमने क्या चीज़ देखी जिक कौन के वो mirror ऐसा नहीं सिर्फ light rays के लिए ही काम कर रहा electromagnetic waves या electromagnetic waves के लिए भी काम कर रहा है electromagnetic waves में जैसे आपके infrared rays, ultraviolet rays, x rays, gamma rays यह सभी आ जाती है तो यह सभी को क्या करता है यहां पर जो infinity से आ रही है reflect करके focus पे meet करेगा और हमें signal बहुत अच्छा दिखाई देगा और इसी तरह से आप doctor head mirror में देखते हो कि क्या है doctor एक पट्टी से बांद के अपने head या mirror लगा लेता है जब किसी patient को देखता है कई बार वो छोटी से injury को मानलो उसको nose पे कोई injury देखनी है तो head पे mirror लगाता है कुछ इस वे से और दूर कहीं पे light जलरी होती है तो उससे क्या आती है parallel race of light आएंगी आएंगी parallel race of light और उसको मानलो आपके nose में किसी particular point पे check करना हो light उसके mirror से reflect होके कहां पे उस जगे पे focus करेंगे और बहुत अराम से देख सकेगा वो आप कोगे कि torch से light मार के बटर torch से light मार के हम इतने अच्छी तरह से नहीं देख सकते जिसना इस से क्योंकि वो अपना head आप कई बार देखते हो जो वैसे check करता तो head अपना हिलाएगा उससे क्या होगा वो जो parallel race है वो उसके exact बिल्कुस उस point पे आए ताकि उस पे focus कर पाए तो ये phenomenon कि इसमें use हो रहा है आपका इन दोनों चीज़ों है second जो concave mirror use होता है to obtain parallel beam of light हम इससे क्या कर सकते हैं concave mirror से parallel beam of light obtained कर सकती है as you all know अगर focus से light race जा रही है तो focus से concave mirror पर reflect होने के बाद हमें क्या मिल जाती है parallel race तो इससे हम क्या कर सकते हैं to obtain parallel beam of light और ये चीज़ कहां पे use होती है इसमें ये चीज़ आपके use होगी इसमें torch में आपने torch देखी होगी या head light of automobiles या आप कह सकते हो car, head light, truck, head light सबकी head light स्पी तो इसमें क्या होता है as you know कि हम इसमें क्या करते हैं ये मेरे पास मालो कौन के mirror है इस प्रिंसिपल एक्सिस और इस प्रिंसिपल एक्सिस और इस प्रिंसिपल एक्सिस पर यहां पर फोकस है अगर हम फोकस पर कोई चीज़ रखते हैं इससे light यहां पर जाएंगी मालो यह light रेस गई तो mirror से टकराने के बाद reflect हो जाएंगी इस तरह से यहां पर light रेस गई mirror से टकराने के बाद reflect होगी तो हमें क्या मिलती है इस तरह से parallel light रेस अब यहीं चीज़ टोर्च में और हैल लाइट ऑफ ओटो मोबाइल में कैसे यूज हो रही है जैसे कि अगर हम देखें कि टोर्च जो हम करते हैं यूज अम मालो में यहां से देख रही हूं यहां से अप्जल कर रही हूं यह में तोर्च हो गई और तोर्च का यह क्या है बैक यहां पर क्या लगा है आपका कौन के फ मिरर और यहां पर कहीं पर एक बल्ब है बीच में होगा, यह बीच में नहीं होगा, मालनो यहां पर कहीं पर एक क्या है, कौन के बल्ब, थोड़ा छोटा बनाना चाहिए था, तो कौन के बल्ब है, अब इससे क्या होगा, यह इस तरह से अड़्जस्ट क्या हो, बिल्कुल फोकस पे है, मिस यहां से लाइट रे इस तरह से में मिलती पैलल बीम उफ लाइट जैसे हम कार के अगर हैड लाइट के हम बात करें तो कार के हैड लाइट में भी अगर यहां से आप देख रहे हो तो आप क्या देखते हो यह कार की headlight है यहां पर क्या लगा होता है आपका concave mirror और बिल्लकुल centre में यहां छोटा सा bulb लगा होता है तो इस bulb से क्या होंगी आपकी light निकलेंगी light race और यहां से incident होंगी और incident होने के बाद reflect हो जाएंगे in the form of parallel race जो source of light है यहां पर हम source of light को कहां रख रहे हैं focus पर कहां रखते है source of light को focus पर हमें क्या मिलती है parallel race हमें देखा कि concave mirror का कहां यूज़ कर रहे हैं ऐसे reflector यूज़ कर रहे है as a reflector to obtain parallel beam of light like torch search light headlight of photomiles and many more दूसरा हमने क्या देखा था कि इसको यूज़ कर रहे हैं doctor head mirror में और हम dis antenna वगेरा में भी इसको यूज़ करते हैं third and last use हम इसका बात करें तो third or last use हमारा क्या होगा third use हमारा होगा for magnifying mirror it is used for magnifying mirror as you know बिटा अगर हम concave mirror की बात करें तो concave mirror आपके क्या है हर तरह की image बना लेता है है मेंने देखा है that में हमने 6 cases पड़े थे different different कि किस किस तरह में दीमेज बना रहा है कैसे बना रहा है उसके बाद हमने बात किती convex mirror की जो सिरुफ एक ही तरह की बना रहा था तो ओकर concave mirror के हम बात करें सिरो एक ही case में कौन के ओव मिर्यर सिर्फ एक ही केस में क्या बनाता था इरेक्ट क्या बना रहा है इरेक्ट इमेज या फिर आप क्या कह सकते हो अप्राइट इमेज सिर्फ एक case में erect image यह upright image बनाता है कब बनाता है जब आपका object कहा होता है object is between focus and pole जब आपका object focus और pole के बीच में होता है उस case में सिर्फ यह क्या बनाता है आपकी erect image या you can say upright image तो आप क्या करते हो आप जैसे saving mirror यूज़ करते हो यह चीज़ कहां पर use होती है in saving mirror यह और कहां पर use होती है makeup mirrors में dentist जो mirror यूज़ करते है cavity वगएरा देखने के लिए वो भी यूज़ करते है dentist mirror में इन सभी जगे क्या यूज़ होता है यह चीज़ magnifying mirror की रूप में यूज़ होता है तो हम क्या करते हैं जैसे हम shave कर रहे हैं तो shave करते हुए हम face को कहां adjust करते हैं between the focus and pole जब face हमारा focus और pole के बीच आ जाता है तो वो हमें erect और magnified image शो करता है इसलिए हम छोटे से छोटे बाल को hair को बहुत आराम से face पर देख सकते हैं ऐसा नहीं man से यूज़ कर रहे हैं आप makeup mirror में भी देखते हैं ladies बड़े चोटी चोटी चीज़ों को ध्यान से देख सकते हैं face में और focal length ज्यादा होने की वज़े से जो आपका face है वो हमेशा focus और pole के बीच में ही रहेगा जो हम कौन के mirror लेते हैं which is used as magnifying mirror उसकी क्या होती है focal length बहुत ज्यादा होती है और दूसरा उसका aperture भी ज्यादा होता है focal length ज्यादा क्यों because the face lies between the focus and the pole always और large aperture क्यों होगा so as to view the entire face हम पूरे face को देख सके तो यह हमने बात की पूरी concave mirror की next we will discuss uses of convex mirror तो as you all know कि उसमें इतने सारे cases थे कौन के mirror के case में convex में सिर्फ हमें एक ही तरह की most लिया जो image बनती है वो हमारी सिर्फ कैसी बनाता है concave mirror अगर हम बात करें सब्सक्राइब का हम इर्फ और the minister गिर्फ उसमेंई आ रहे इन्हेट कोuard आरह में इनके मेंगनिवाइड मेंचमी नहीं बना रहा था्ट इरेक्टोर्ड ला रहेता rear view mirror it is used as rear view mirror in wickles जब wickles में देखते हो side में mirror होता है जिसमें पीछे का दिखता है उसमें ये convex mirror use होता है तो उसमें सिर्फ convex mirror क्यों use कर रहे हैं क्योंकि ये सिर्फ क्या बनाता erect or diminished image अब erect or diminished image बनाने से क्या हुआ हम क्या कर लेते क्योंके mirror use करते तो बिटा क्या होता जैसे मान लो इसके पहला हमने यही mirror क्यों use किया rear view mirror के लिए first thing क्या है अगर हम देखे क्या reason है हमने इसी को use किया rear view mirror के लिए why क्योंके mirror को पहला reason it gives upright image upright image अब आपको अप्राइट image तो हमें क्योंके mirror भी दे सकता है बट बटा क्योंके mirror हमें upright और inverted दोनों तरह की image देता है तो मेंस अगर पीछे से क्या होता है हम देखते हैं हमारे vehicle में side में कोई यह हमारा vehicle है इसके view mirror में side में कोई टरक आ रहा है हमें दिखता है छोटा सा कुछ भी दिखता है बट अगर हम use करते कॉंके mirror तो क्या होता कभी तो वह सीधा दिखाता कि टरक आ रहा है उसकी image इंवर्टिड हो जाती distance कभी फिर सिधा हो जाता कभी छोटा हो जाता कभी बढ़ा हो जाता तो exactly हमें अच्छी तरह image नहीं मिलती दूसरा इसक रीजन क्या है यह हमें क्या हो यह खेता है dan impedes इक यह हमेंus दे रहा है जब हम ट्रक देख रहे हैं उसके साथ में हम जो फिल्ड ओफ विवर वो हमारी बढ़ जाती और चीज़ों को भी देखेए ऐसा नहीं सिर्फ ट्रक ही ट्रक शो कर रहा है पूरा हमें शो करता है जब कि अगर हम कौनके मिर्ण में किसी तरह सैट भी कर दे कि मेज हमारी जो बन सब्सक्राइगी हमें क्या देखेगा सिर्फ ट्रक ही देखेगा उसके साइड में क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा यह सभी चीजें हम नहीं देख पाएंगे थार लास्ट कि अगर मैं बात करूं डैट इस इस लार्जर फिल्ड ओफ व्यूव इसका फिल्ड ओफ व्यूव भी क्या होता है बहुत जादा होता है अगर आप देखो गए कभी किसी विकल के रियर व्यूव मिरर में तो आपको ऐसा नहीं पीछी जो ट्रक आ रहा वही दिखता है साइड के पेड वगएरा और कोई विकल आ रहा है वह सब कुछ आपको क्या होता है दिखाई देता है तो दिस इस रीजन वाइव यूज वी यूज इंस्टेड ओफ कोनकेफ मिरर अम मन में आता है कि ठीक है कि हम प्लेन मिरर तो यूज कर सकते थे हमने रियर मिरर के लिए ठीक है उसमें कभी इमेज अप्राइड बनती है प्लेन मिरर तो हमने प्लेन मिरर क्यों नहीं यूज किया प्लेन मिरर भी तो इरेक्ट इमेज बनाएगा तो बैटा हमने प्लेन मिरर क्यों यूज नहीं किया जो प्लेन मिरर इमेज बनाता है size of image is same as size of object क्योंकि वहां पर image की size किसके बराबर होगी object के size के बराबर होगी इसलिए हमने rear view mirror के लिए plane mirror को use नहीं किया जो जो object का actual size है उसी की size की क्या होगी image form होगी ओके तो यह था हमारा फर्स्ट यूजो हमने पढ़ा उसको हमने देखा कॉनके क्यों नहीं यूज़ करते और plane mirror क्यों नहीं यूज़ करते इस rear view mirror में instead of convex mirror second use इसका बेटा आता है इन शोप्स शोप्स में कहां पे फोर एंटी थीफ शोप पे जाते हूं यूज़ दियुक्त नहीं करते हैं इसलों इसले शोप के पर क्या करता है बड़े बडए convex mirror लगा देता है चोटे ताकि हम उसको अराम से देख सकें ओके this is all about the uses of spherical mirror you have to study distinguish between plane mirror, concave mirror and convex mirror I hope यह सबका हो चुका है पूरी detail में इसके बारे में बात कर चुके है फिर भी अगर आपको कोई doubt हो we will discuss in our life lectures ओके बिटा